आज एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक स्टार्ट होने जा रहा है, जहां पर आपको square foot साइज कितना होता है, ये फुट होता है, फिट होता है, या एक Kanal क्या होता है, एक Marla क्या होता है, एक एकड़ क्या होता है। जब हम ज़मीन नापने की बात करते हैं, land measurement की बात करते हैं, वहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट ये टॉपिक बन जाता है और यहाँ पे हमेशा कंफ्यूजन रहती है। ये वीडियो देख लो, सारी कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी, बिल्कुल आसान भाषा में आपको समझाने वाला हूँ। सबसे पहले square foot की तरफ चलेंगे, एक square foot साइज कितना होता है। देखो, जैसे जनरली क्या होता है, हम जैसे ज़मीन खरीदने जा रहे हैं वहाँ कहीं पर, और ये स्टेट या यूटी के हिसाब से वेरी करता है, वहाँ पे किस हिसाब से, वहाँ पे बीघा चलता है या वहाँ पे Kanal चलता है, वहाँ पे Marla चलता है, वहाँ पे किला चलता है, क्या चलता है वो वहाँ पे डिपेंड करता है, उस हिसाब से ज़मीन का रेट होता है। लेकिन जनरल देखा जाए तो square foot के हिसाब से रेट चलता है कि एक square foot का इतना पैसा है, तो अगर आपके आठ square foot है तो इतना बन जाएगा ना, तो वो square foot समझ लेते हैं। उससे पहले ज़मीन को जब भी आपको नापना वगैरह मापना है तो क्या करते हैं हम, जैसे शायद से आपको स्क्रीन में दिख भी रहा होगा, जैसे मान चलिए ये कोई प्लॉट है हमारे पास इस तरह से, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे हम ये प्लॉट लेके चलते हैं। हमने बोला जो ये वाला साइज का है, हमारे पास एक खेत है, हमने बोला जो ये वाली डायमेंशन है इसकी, जो ये वाली साइड है, let us suppose हम एग्जाम्पल लेके चलते हैं, ये कितनी है, ये बीस फुट की है। हम फुट नहीं बोलेंगे, हम फीट बोलेंगे। जब एक होगा तो हम एक फुट बोलेंगे, एक से ज़्यादा हो जाएगा तो हम फीट पे आ जाएंगे, F E E T feet पे आ जाएंगे। एक फुट, दो फीट, तीन फीट, चार फीट, पाँच फीट। हम बोलते हैं एक लड़का, दो लड़का नहीं बोलते, दो लड़के बोलते हैं, तीन लड़के ना। तो जब एक से ज़्यादा होगा तो हम चेंज कर लेते हैं, वैसे यहाँ पे एक से ज़्यादा होगा फुट से हम फीट पे आ जाएंगे। हमने मान लिया ये बीस, बीस फीट है, अगर ये बीस फीट है तो ये भी बीस फीट हो जाएगा। और हमने जो ये वाली साइड है, हम let us suppose हम मान के चलते हैं ये कितनी है, ये तीस फीट की है, ठीक है, तीस फीट है तो ये भी तीस फीट हो जाएगी। अब यहाँ पर करते हैं कि हम टोटल कितना बन जाएगा हमारे पास, हमारे पास एरिया हम कैसे निकालते हैं, एरिया हम निकालते हैं लेंथ को विड्थ से मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब एक साइड को दूसरी साइड से मल्टीप्लाई करना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं। जब तीस को आप बीस से मल्टीप्लाई करोगे तो छह सौ आ जाएगा, और ये फीट और ये फीट मल्टीप्लाई होता है तो ये फुट का स्क्वायर या फीट स्क्वायर बन जाता है, तो हम इसी को square feet बोलते हैं। लेकिन ये एक square feet तो है नहीं है, हमने अभी देखा कितना आया है, ये 600 square feet एरिया है, समझ गए हो, ये कितना एरिया है, 600 square feet. अब यहीं से एरिया तो आपको निकालना समझ आएगा, कोई भी प्लॉट है वो कैसे मेजरमेंट करनी है, दोनों साइड से आप मल्टीप्लाई वगैरह कर लो तो सिंपल तरीके से आंसर आ जाएगा। हालांकि खेत टेढ़े मेढ़े होते हैं वहाँ पे थोड़ा अलग तरीका होता है, लेकिन बेसिक बता रहा हूँ। दूसरे तरीके से क्या है, एक square feet कितना होता है, अब इसी तरीके से कोई प्लॉट ले लो या कोई भी जगह ले लो जहां पर जो ये वाली साइड होगी वो एक फुट की होगी और ये वाली भी एक फुट की होगी। अगर ऐसा कोई एरिया हमारे पास बन रहा है तो इनको मल्टीप्लाई करने पे क्या आएगा, यही आएगा एक फुट स्क्वायर या एक square feet उसको बोल दो। क्लियर हो गया? जहाँ पे लेंथ भी एक फुट है, विड्थ भी एक फुट है, उस साइज को हम बोलते हैं एक square foot.
एक फुट होता ही कितना है, तीस सेंटीमीटर। जो बचपन में बड़ा स्केल यूज करते थे तीस सेंटीमीटर वाला। अगर हम, अगर आपको मैं रफ बताऊं, रफ तरीके से बताऊं, अगर मैं यहाँ से स्टार्ट करूंगा तो यहाँ कहीं तक आता होगा एक फुट, तो ये साइज ले लो और नीचे की तरफ यहाँ कहीं पर आता होगा। जो ये वाला एरिया, इतना एरिया यहाँ पर आ रहा है, अगर मैं एक बॉक्स बना दूं तो ये एक फुट का बॉक्स, एक square foot का बॉक्स बन जाएगा ना। एक फुट ये, इसी तरीके से आगे जाओगे दो फुट बन जाएगा, इतना ही स्टेप आगे जाओ तीन फुट बन जाएगा। ये पूरा व्हाइट बोर्ड है जो छह फुट का है, इस तरह से जो इसकी हाइट है, ये लेंथ आपको देखने को मिल रही है छह फुट की है, समझ गए हो? तो अब खुद हिसाब लगा लो एक फुट कितना होगा, एक फुट ऊपर एक फुट नीचे की तरफ, ये एरिया बनता है एक square foot. तो इसी तरह से एक डब्बा और लगा दो बन जाएगा दो square foot, एक डब्बा और बना दो तीन square foot. ये इस हिसाब से आपका एरिया वगैरह यहाँ पे बनता जाएगा, इतना आपको समझ आ रहा होगा। तो एक square foot समझ आएगा, लेंथ भी एक फुट है, विड्थ भी एक फुट है, लंबाई चौड़ाई दोनों एक एक फुट है। हम बोलेंगे वो एरिया कितना है, एक square foot है। अब आपको बताना है मुझे कमेंट सेक्शन में, जिस भी आप एरिया में आप रहते हो वहां पे अगर जमीन की बात करेंगे, एक square foot जमीन का प्राइस कितना है, रेट कितना है, उसकी हेल्प से हम ये सब कुछ आगे डिसाइड करेंगे। अब जैसे हमने Marla की बात की, Kanal की बात की, एकड़ की बात की, इन तीनों में जो सबसे छोटे यूनिट है वो कौन सी है, वो Marla है। अब एक Marla की अगर अब भी आपने देखा सबसे छोटा तो square foot है, एक फुट इधर एक फुट इधर, कहानी खत्म, एक square foot साइज, एक square foot का डब्बा हमारे पास बन गया। अब अगर हम एक Marla की बात, जैसे जम्मू कश्मीर हो गया, पंजाब हो गया या हिमाचल भी बोलो, यहाँ पे भी जनरली Marla यूज करा जाता है ना। तो एक Marla की अगर हम बात करेंगे, एक Marla किसके बराबर होता है, एक Marla साइज जो है वो 272.25 square feet के बराबर आता है। तो एक Marla साइज कितना है, एक Marla में एक square foot नहीं आता, एक Marla में 272.25 square foot आता है। अगर रफ एस्टिमेट लगा के आपको मैं बताऊं, एक ऐसा प्लॉट ले लो जिसकी लेंथ भी साढ़े सोलह फुट हो गई और ये विड्थ भी साढ़े सोलह फुट हो गई, इस तरह से पूरा एक प्लॉट बना दो, मतलब यहाँ से भी साढ़े सोलह फुट और वहां से भी साढ़े सोलह फुट, इस तरह से चारों तरफ से 16.5 फुट का आप एक एरिया ले लो, हर तरफ से इसकी साइड इतनी है, उसके अंदर का जो भी एरिया आ रहा है हम बोलेंगे कितना एरिया है, ये हमारे पास 272.25 square foot, या फिर हम बोलेंगे ये एरिया हमारे पास एक Marla है। तो एक Marla जो है वो कम नहीं है, क्योंकि एक फुट इतना साइज आ रहा है, तो यहाँ पे 272, 270 इस तरह के डब्बे बनाने, तो वो पूरा एरिया मिलके जो है वो 272.25 square foot बनेगा, या फिर एक Marla बोलो। इतना आपको समझ आ रहा है एक Marla क्या होता है। पहले तो एक square foot का थोड़ा एस्टिमेट लगा लो कितना होता है। अब आप उस हिसाब से देखो कि एक Marla कितना होगा, एक Marla में इस तरह के एक square foot के 272.25 बॉक्स आ जाएंगे।
यानी कि साढ़े सोलह फुट ऐसे और साढ़े सोलह फुट ऐसे करके बना दो, वो बन जाएगा एक Marla. अब आपको पता है एग्जाम्पल के तौर पे हम बिल्कुल बेकार सी एग्जाम्पल लेके चल रहा हूँ, बिल्कुल सिंपल कैलकुलेशन के लिए। हम मान के चलते हैं कि आप जिस भी एरिया में रह रहे हो वहाँ पे एक square foot का साइज है एक रुपये, ठीक है, हालांकि ऐसा होता नहीं है, हम ये एग्जाम्पल लेके चलते हैं। एक square foot का साइज है एक रुपये, तो मुझे बताओ एक Marla का साइज कितना हो जाएगा। आपको पता है एक square foot एक रुपये के बराबर है, तो two seventy two point two five square feet किसके बराबर हो जाएगा, इसको एक से मल्टीप्लाई करो उतना ही आंसर आएगा। तो एक Marla यानी कि जहाँ पे आप रह रहे हो वो टू सेवेंटी टू रुपीज़ का मिल रहा है। इसी तरीके से अगर मैं बोलता हूँ जो एक square foot है उसके जो रेट है आपके एरिया में, मैं मान के चलता हूँ बोलता हूँ फिफ्टी रुपीज़ है, ठीक है। तो आप मुझे बताओ अगर एक square foot का प्राइस पचास रुपये है तो एक Marla का प्राइस कितना हो जाएगा। आपको पता है एक square foot पचास रुपये के बराबर है, तो एक Marla में इतने square foot आ रहे हैं, तो टू सेवेंटी टू को पचास से मल्टीप्लाई कर लो, जो भी आंसर आएगा वो इसका प्राइस आ जाएगा। इस तरीके से जो भी एक square foot का प्राइस होगा उसे two seventy two point two five से मल्टीप्लाई कर लो, आपको एक मरले का रेट पता लग जाएगा। ये कहानी समझ हो गई है। तो आपने मुझे बताना कि आपके एरिया में एक square foot उसका रेट कितना है, या फिर ये बताओ कि एक Marla जो है उसका रेट कितना है। ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, पूछ के बताइए अगर नहीं पता। एक Marla का साइज, अपना एरिया का नाम बताइए, डिस्ट्रिक्ट का नाम जो भी है, साथ में बता दीजिए इतना रेट है एक Marla या एक square foot का। अब एक Marla सबसे छोटे यूनिट आपको दिख गई यहाँ पे इन तीनों के हिसाब से। अब जिसके पास थोड़ी ज़्यादा ज़मीन है वो मरले के टर्म्स में बात नहीं करेगा, वो बात करेगा Kanal के टर्म्स में। वो ये नहीं बोलेगा कि मेरे पास एक Marla दो Marla, वो बोलेगा मेरे पास Kanal के हिसाब से बताएगा। अब Kanal क्या है, एक Kanal जो ज़मीन होगी, एक Kanal जो जगह है उसमें बीस Marla आ जाएंगे। मतलब समझो कि एक Marla आपको समझेगा एक Marla साइज कितना था। अब एक Marla छोड़ो, इस तरह के बीस मरले अगर बन जाएंगे, वो बीस Marla बन के एक Kanal बनाते हैं, तो एक Kanal ज़मीन थोड़ी ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। अब आपसे अगर कोई पूछेगा मुझे बताओ कि एक Kanal में किसको Marla नहीं पता, ठीक है, किसको नहीं पता कि Marla क्या, उसको Kanal के बारे में पता है और square foot के बारे में पता है। वो आपको बोलता है मुझे बताओ एक Kanal में कितने square foot आते हैं। भाई तुम्हारे वहाँ पे ज़मीन, तुम्हारी ज़मीन एक Kanal है, ठीक है, मुझे Marla समझ नहीं आता, मुझे बताओ एक Kanal में कितने square foot होते हैं, मुझे ज़मीन खरीदने square foot के हिसाब से। आप क्या करोगे, आपको तो पता है ना कि एक Marla में two seventy two point two five square feet होते हैं, इतना तो आपको पता है। तो एक Kanal में बीस Marla होते हैं, अगर एक Marla इसके बराबर है तो बीस Marla किसके बराबर हो जाएगा, इस नंबर को बीस से मल्टीप्लाई कर लो। एक Marla इसके बराबर है तो बीस Marla किसके बराबर हो जाएगा, बीस को इससे मल्टीप्लाई करो, तो मल्टीप्लाई करने पे क्या आंसर आ जाएगा, ये तो पाँच बन जाएगा, ये चार बन जाएगा, टू सेवन फोर्टीन, तो ये पाँच चार चार पाँच square foot आंसर आ जाएगा। यानी कि एक Kanal में पाँच हज़ार चार सौ पैंतालीस square foot आ जाएंगे।
तो अब जिसको भी ज़मीन बेचनी है वो एक square foot का रेट पता है उसको कितना होगा। तो अगर इसको फाइव फोर फोर फाइव से मल्टीप्लाई कर दो उस रेट को, एक Kanal जो ज़मीन होगी इसका रेट भी पता लग जाएगा। तो मेन आपको क्या पता होना चाहिए कि एक Marla जो two seventy two point two five square feet के बराबर होता है। मेन कहानी आपको इतनी समझ होनी चाहिए। जब आपको एक Marla पता है कि इसके बराबर है तो एक Kanal में बीस Marla होते हैं, तो square foot आपने खुद ही निकाल दिया। अब एक जिसके पास और ज़्यादा ज़मीन है वो ना ही Marla में बात करेगा ना ही वो Kanal में बात करेगा, वो बात करेगा एकड़ में। अब एकड़ का सिस्टम क्या है, देखो एक एकड़ में आठ Kanal हो जाएंगे। <laughs> एक Marla में इतने square foot, एक Kanal में बीस Marla, एक Kanal खुद बीस Marla के बराबर है। और एक एकड़ की बात करेंगे, एक एकड़ में आठ Kanal आ जाएंगे, यानी कि अगर Marla के हिसाब से बात करेंगे तो एट को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ जाएगा, वन सिक्सटी आ जाएगा, तो एक सौ साठ Marla वहाँ पे बन जाएगा। तो एक एकड़ में आठ Kanal आ जाएंगे, ये आप कहानी समझो। तो खुद हिसाब लगाओ, आपने देखा यहाँ पर कि एक Kanal में बीस Marla थे, या square foot की बात करेंगे पाँच चार चार पाँच square foot था, तो एक एकड़ में कितना square foot हो जाएगा, पाँच चार चार पाँच को अगर मल्टीप्लाई करेंगे आठ से तो कितना आ जाएगा, four three five six zero square foot आ जाएगा। तो यानी कि एक एकड़ में forty three thousand five sixty square feet आ जाएगा। ये कहानी समझ आ गई। अब कभी भी आपको ज़मीन के बारे में ये बेसिक इन्फॉर्मेशन इतनी होनी चाहिए। आप जिस भी एरिया में रहते हो आपको पता होना चाहिए आपका जो घर है वो कितना Marla में बना हुआ है। आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता तो उनके लिए वीडियो है। आपका घर कितने Marla में बना है, या आपके पास कितने Kanal ज़मीन है, कितने Marla ज़मीन है, कितने एकड़ ज़मीन है, उस रे उस एरिया में कितना रेट चल रहा है, एक square foot का रेट क्या आपके एरिया में, जहाँ पे महंगा है एक square foot वहाँ पे कितना रेट चल रहा है, इतनी इन्फॉर्मेशन आपको होनी चाहिए। और उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस तरह की और भी वीडियोस इस यूट्यूब चैनल में ऑलरेडी अवेलेबल है, आप वो भी जाके देख सकते हो। हालांकि उनके लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ पे जाकर भी देख लेना। वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, कुछ भी अच्छा लगा हो। नेक्स्ट वीडियो इसी तरह के किसी टॉपिक पर आप चाहते हो, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जेके लेटेस्ट इन्फो के नाम से हमारा इंस्टाग्राम अकाउंट है, टेलीग्राम वगैरह है। अगर आप वो ज्वाइन करना चाहते हो फेसबुक पेज है, वहाँ पर जाके ज्वाइन कर सकते हो और मुझसे कनेक्ट हो सकते हो। Thank you, जय हिंद।